ओम शांति। बाप दादा तीव्र पुरुषार्थ के लिए हम बच्चों को आप समान बनाने के लिए हर मास अव्यक्त इशारे देते हैं। इस जुलाई मास में बाप दादा ने हम बच्चों को ब्रह्मा बाप के आचरण पर चलने वाले ब्रह्मचारी बनो अव्यक्त इशारा दिया। ब्रह्मा बाप के आचरण पर चलने वाले ब्रह्मचारी बनो, जिसमें 1 जुलाई से लेके 10 जुलाई तक के बाप दादा के इशारों का मनन करेंगे। बाप दादा 1 जुलाई को कहते ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मा बाप के आचरण पर चलने वाले, संकल्प बोल और कर्म रूपी कदम नेचुरल ब्रह्मा बाप के कदम पर कदम हो, जिसको फुटस्टेप कहते हैं। मन वाणी कर्म के कदम ब्रह्मचारी हों। ऐसे ब्रह्मचारी का चेहरा और चलन सदा ही अंतर्मुखी और अतीन्द्रिय सुख का अनुभव कराएगा। अर्थात अंतर्मुखी गंभीरता को धारण किया हुआ चेहरा, चलन, कम बोल, मीठे बोल, समर्थ बोल, संकल्पों में भी समर्थता हो। तो ब्रह्मा बाप जिस प्रकार मनसा वाचा कर्मणा श्रीमत को फॉलो करते थे, हर कर्म में सदा बाप की याद रहती थी तो कर्म श्रेष्ठ होते थे। सदा बाप की स्मृति होती थी तो हर संकल्प समर्थ होता था और हर बोल विश्व कल्याण अर्थ निकलते थे। तो ऐसे ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाले बच्चे बाबा कहते अतीन्द्रिय सुख का अनुभव करेंगे और औरों को भी कराएंगे। तो ऐसे जो बच्चे फुट स्टेप करते हैं अर्थात कदम पर कदम रखकर ब्रह्मा बाप को फॉलो करते हैं, वे बच्चे ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मा के आचरण पर चलने वाले बच्चे कहलाते हैं। दूसरा, 2 जुलाई को बाप दादा ने इशारा दिया, ब्रह्मचारी आत्मा साइंस के साधन व ज्ञान के साधन के आधार पर सदा सुखी नहीं रहते, लेकिन साधनों को भी अपनी साधना के स्वरूप में कार्य में लाते हैं। साधनों को आधार नहीं बनाते, लेकिन अपनी साधना के आधार से साधनों को यूज करते हैं। अर्थात साधनों का प्रयोग हमारे पुरुषार्थ को तीव्र गति प्रदान करने के लिए हो, अर्थात हमारी साधना को तीव्र गति से लक्ष्य प्राप्त कराने के लिए साधनों का प्रयोग हो, ना कि साधनों पर आधारित हो जाओ। तो ब्रह्मा बाप जिस प्रकार साधनों का यूज करते हुए भी उन पर डिपेंड नहीं थे, ऐसे ही बाप दादा हम बच्चों को इशारा देते कि जो स्थूल सुख सुविधा के साधन हैं उनके द्वारा कभी भी सुख महसूस नहीं करेंगे, सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करेंगे। सदा यही स्मृति होगी, पाना था सो पा लिया, अब कुछ रहा ना पाने को। 3 जुलाई को बाप दादा ने इशारा दिया, याद व सेवा की सफलता का आधार है पवित्रता। सिर्फ ब्रह्मचारी बनना यह पवित्रता नहीं, लेकिन पवित्रता का संपूर्ण रूप है ब्रह्मचारी। के साथ साथ बाप दादा कहते संपूर्ण रूप है ब्रह्मचारी के साथ साथ ब्रह्मचारी बनना। ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मा के आचरण पर चलने वाले, जिसको फॉलो फादर कहा जाता है, क्योंकि शिव बाप के समान स्थिति में बनना है, लेकिन आचरण व कर्म में ब्रह्मा बाप को फॉलो करना है। अर्थात बाबा ब्रह्मचारी को संपूर्ण पवित्र नहीं मानते। बाप दादा श्रीमत देते हैं कि ब्रह्मचारी बनो, यही संपूर्ण पवित्रता है। जिस प्रकार ब्रह्मा बाबा रूहानी दृष्टि, रूहानी वृत्ति, कर्म में भी रूहानियत दिखाते थे, अर्थात अंतर्मुखी रहते थे, अव्यक्त स्थिति की अनुभूति कराते थे, तो ऐसे ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाले बच्चे फॉलो फादर कहलाते हैं। वह सदा अपनी दृष्टि, वृत्ति और कर्म में रूहानियत की प्रत्यक्षता करते हैं। इसे ही संपूर्ण पवित्रता कहा जाता है। 4 जुलाई को बाप दादा इशारा देते, ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मा आचार्य। ब्रह्मा आचार्यों का चित्र है सदा सुख की सैया पर आराम से अर्थात शांति स्वरूप में विराजमान। तो चेक करो कि सदा पवित्रता की प्राप्ति, सुख शांति की अनुभूति हो रही है। जीवन से दुख अशांति का नाम निशान भी समाप्त हो जाए। अर्थात जिस प्रकार ब्रह्मा बाबा निश्चय बुद्धि होकर बाबा को, ड्रामा को और स्वयं को देखते थे, अर्थात साक्षी दृष्टा होकर सभी आत्माओं के पार्ट को देखते थे, खुद के पार्ट को देखते थे, कोई भी परिस्थिति का प्रभाव उन पर नहीं पड़ता था। तो ऐसे ही हम बच्चों को ब्रह्मा आचरण धारण करना है। अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति होती रहे, सदा अचल अडोल रहकर हर परिस्थिति को, हर पेपर को पार करते हुए जाएं। तो बाबा कहते यह ब्रह्मा आचार्य है। 5 जुलाई को बाप दादा श्रीमत देते, पवित्रता का व्रत सिर्फ ब्रह्मचर्य का व्रत नहीं है, लेकिन ब्रह्मा समान हर संकल्प, बोल और कर्म में पवित्रता हो, इसको कहा जाता है ब्रह्मचारी और ब्रह्माचारी। हर बोल में पवित्रता का वाइब्रेशन समाया हुआ हो, हर संकल्प में पवित्रता का महत्व हो, हर कर्म में कर्म और योग अर्थात कर्म योगी का अनुभव हो। तो जो बच्चे ब्रह्मा बाप को फॉलो करते हैं, ब्रह्मचारी बनकर हर संकल्प, बोल और कर्म करते हैं, ऐसे बच्चे बाबा कहते ब्रह्मचारी कहलाते हैं। सदा उनके संकल्प, बोल और कर्म में संपूर्ण पवित्रता होती है, अर्थात सर्व आत्माओं के प्रति समान दृष्टि, वृत्ति और कृति की प्रत्यक्षता कराते हैं। कर्म योगी होकर हर कर्म करते हैं, अर्थात हर कर्म में पिता परमात्मा को साथी सहयोगी बनाकर श्रेष्ठ कर्म करते हैं। 6 जुलाई को बाप दादा इशारा देते, ब्रह्मा बाप समान हर बोल महावाक्य हो, साधारण वाक्य नहीं, क्योंकि आपका जन्म ही साधारण नहीं है, अलौकिक है। अलौकिकता का अर्थ है ही पवित्रता। ब्राह्मण अर्थात जो ब्रह्मा बाप का आचरण वही ब्राह्मणों का आचरण अर्थात कर्म हो। उच्चारण भी ब्रह्मा बाप समान, आचरण भी ब्रह्मा बाप समान हो, इसको कहेंगे फॉलो फादर। तो हमारे हर संकल्प, हर बोल में महानता समाई हुई हो, साधारण ना हो। क्योंकि बाबा कहते तुम ब्राह्मणों का जन्म अलौकिक जन्म है, तुम अवतरित आत्मा हो, यह जो तुम्हारा जन्म है मर जीवा जन्म है, तुम्हें स्वयं भगवान ने एडॉप्ट किया है श्रेष्ठ कर्म करने के लिए। तो कोई भी संकल्प, बोल, कर्म पहले ब्रह्मा बाप से वेरीफाई कराना है, फिर प्रैक्टिकल में आना है, तभी कहेंगे फॉलो फादर। 7 जुलाई को बाप दादा इशारा देते, ब्राह्मण जीवन की श्रेष्ठता का आधार, समीपता का आधार, बाल ब्रह्मचारी अर्थात सदा ब्रह्मचारी बनना है, जिसको ही फॉलो फादर कहते हैं। इसमें अखंड रहने वालों को सर्व प्राप्तियां भी अखंड अनुभव होती हैं। खंडित पुरुषार्थी को प्राप्तियां भी अल्पकाल अनुभव होंगी। अर्थात बाबा अविनाशी, हम आत्मा अविनाशी। बाबा से जो प्राप्तियां होती हैं वह भी अविनाशी। पर बाबा कहते जो बच्चे ब्रह्मचारी होते हैं, जो संपूर्ण पवित्रता को धारण करते हैं, बाप के समान और समीप रहते हैं, वे बच्चे ही अखंड प्राप्तियों की अनुभूति करते हैं। 8 जुलाई को बाप दादा इशारा देते, हर एक बच्चे का लक्ष्य ब्रह्मा बाप समान संपूर्ण बनने का है। तो लक्ष्य प्रमाण सर्व लक्षण स्वयं में भरकर संपन्न बनो। इसके लिए विशेष धारणा है सदा ब्रह्मचारी अर्थात ब्रह्मचारी और सदा पर उपकारी। तो हर कर्म हमारा पर उपकारी हो, जिसमें विश्व का कल्याण समाया हुआ हो। जिस प्रकार ब्रह्मा बाप ने ग्लानि करने वालों को, गाली देने वालों को, अपकारियों को भी माफ कर उन पर उपकार किया, हमारे पिता परमात्मा ने भी हम बच्चों के अपकारों को भूल हम पर उपकार किया। तो हमें फॉलो करना है ब्रह्मा बाप को और निराकार पिता परमात्मा को। तो सदा यही स्मृति रहे कि हम निराकार पिता परमात्मा की संतान हैं, जो विश्व कल्याण अर्थ इस भारत भूमि पर अवतरित हुए हैं और ब्रह्मा बाप के मुख वंशावली संतान है। तो ब्रह्मा बाप भी सतयुगी सृष्टि का आधार है। सतयुगी सृष्टि की स्थापना में नंबर 1 प्राप्त करते हैं। तो ऐसे ही हम बच्चों को लक्ष्य समान लक्षण धारण करते जाना है। तो चेक करना है कमी कमजोरियों को निकालकर लक्ष्य समान लक्षण धारण करते जाना है। 9 जुलाई को बाप दादा श्रीमत देते, जैसे ब्रह्मा बाबा ने संपूर्ण बनकर अपना कार्य संपन्न किया, किसी को भी नहीं देखा कि ये बच्चा ऐसा है, ये ऐसा है, इसलिए मैं संपूर्ण नहीं बन सकता। हर पार्ट बजाते हुए संपूर्ण बने, संपन्न बने, ऐसे मुझे बनना ही है, ऐसा संकल्प लेने वाला ही ब्रह्मचारी गुरु चाहिए। तो बाप दादा ऐसे ग्रुप की आशा करते जो हर पार्ट को समान दृष्टि वृत्ति से विश्व कल्याण अर्थ बजाए, कभी किसी दूसरी आत्मा का जज ना बने, स्वयं का जज बने। क्योंकि हर आत्मा को ड्रामा में जो पार्ट मिला है वह एक्यूरेट पार्ट बजा रही है, तो किसी के भी पार्ट का प्रभाव अपने पार्ट पर ना हो। सदा यह स्मृति हो, मैं हीरो पार्टधारी हूँ, मुझे हीरो बनने का पुरुषार्थ करना है, उसी समान लक्षण धारण करते जाना है। 10 जुलाई को बाप दादा श्रीमत देते, जैसे ब्रह्मा बाप एकांत प्रिय होने के कारण सदा अंतर्मुखी रहे, जिस कारण स्वयं भी सदा शांति और सुख के सागर में समाये रहे और अन्य आत्माओं को भी अपने शुद्ध संकल्प और वाइब्रेशन द्वारा, वृत्ति और बोल द्वारा, संपर्क द्वारा शांति की व सुख की अनुभूति कराते रहे। ऐसे फॉलो फादर करो तब कहेंगे ब्रह्मचारी। तो ब्रह्मा बाप के ऊपर इतनी बड़ी जिम्मेवारी होते हुए भी ब्रह्मा बाप सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करते थे, हल्के फरिश्ते के समान रहते थे, जिसका आधार बाबा बताते एकांत प्रिय होने के कारण सदा अंतर्मुखी रहे। कर्म के लिए देह का आधार लिया, फिर न्यारे और प्यारे बन गए। तो एक बाप को जितना जितना अशरीरी बनकर याद करने का अभ्यास करेंगे, अर्थात आकारी, साकारी और निराकारी स्वरूप का अभ्यास करेंगे, उतने ही हम ब्रह्मा बाप के समान बनते जाएंगे, ब्रह्मचारी बन जाएंगे। इसे कहते हैं बाबा फॉलो फादर। तो ये थे जुलाई मास के 10 अव्यक्त इशारे। इससे आगे के इशारों को अगले वीडियो में। अच्छा, ओम शांति।